Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ आलू का बचका। इसे आलू की पकौड़ी भी बोल सकते हैं। बहुत ही टेस्टी पकौड़ी बनके तैयार होती है। इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो आलू को धो करके इसका हम पतला पतला पीस इस तरह से कट करेंगे, जैसे हम चिप्स को कट करते हैं। तो एक बाउल में रखे हैं चना का बेसन तीन टेबल स्पून और एक टेबल स्पून हम यहाँ पे सूजी रखेंगे। सूजी डालने से पकौड़ी बहुत ही कड़क बनती है। और हाफ टी स्पून हल्दी, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और लहसुन हरी मिर्च का एक टेबल स्पून यहाँ पर हम पेस्ट डालेंगे। इससे पकौड़ी का टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। अब पानी डाल के इसका हम गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। ज़्यादा पतला नहीं रखना है। अगर ज़्यादा पतला करते हैं तो आलू पे अच्छे से बेसन कोट नहीं होगा फ्राई करते समय। चूल्हे पे रखे हैं कढ़ाई, तेल गर्म है, एक बार चेक कर लें। सारे पीसेस को हम इस तरह से बेसन में डुबो करके और डालेंगे। अभी फ्लेम को हाई रखें। जब हम अच्छे से सारे पीसेस को डाल देंगे तब यहाँ पर हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे, नहीं तो ऊपर से जल जाएगा, अंदर से कच्चा रहेगा। और जब नीचे से कड़क दिखने लगे तब इसे हम पलट देंगे। दो से तीन बार इसे हम उलट पुलट करके फ्राई करेंगे डार्क ब्राउन होने तक। तो फ्राई हो गई है। मैं इसे एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेती हूँ, जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकल जाएगा। इसे आप गर्मा गर्म सर्व करें, रोटी के साथ भी खा सकते हैं, चावल के साथ या शाम के स्नैक्स में। बच्चे लोग इसे बहुत पसंद करते हैं। तो मैं इसे एक प्लेट में सर्व कर लेती हूँ धनिया की चटनी टोमेटो केचप के साथ। तो फ्रेंड्स, इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। ट्राई करने के बाद अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ।